माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि Khelo India, फिट इंडिया, तो मैंने आपको जैसे कहा, लता जैसे बोल रही थी मेरे कान में, मेरे लिए तो म्यूज़िक था। मैं प्रधानमंत्री के साथ कदम ताल नहीं कर रही, मैं उनके थोड़े पीछे चल के कोशिश कर रही हूँ कि उनकी दिशा के स्वरूप हम लोग सब चलें। हमारे हॉकी एकेडमी में कजाकिस्तान की नेशनल टीम यहाँ आई है। मुस्कान किरार ने इंटरनेशनल स्तर पे अपना नाम रचाया, भोपाल का नाम रचाया कि कैसे जीरो टू हीरो कैसे पहुँचते हैं। तीसरी पारी है मेरी और वो ही हमेशा पूछते हैं मुझे कौन सा विभाग, और मैं हमेशा कहती हूँ खेल विभाग।
मैम, कैसे देखती हैं कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री का एक बहुत बड़ा एक विजन था Khelo India, और उसको आप बखूबी उसको निभा रही हैं आप?
हमारे लिए तो एक वरदान था, क्योंकि यहाँ Madhya Pradesh में 2006 से बहुत मेहनत करते हुए गाड़ी यहाँ तक तो पहुँची थी। हमारे मुख्यमंत्री जी की वजह से हमें बजट्स बढ़ते रहे, हमारी बजट्स, हमारी अधोर संरचना बढ़ती रही। पर जब देश का मुखिया इसको हाथ में लेता है तो जैसे लता मंगेशकर गाती है ना कान में, वैसे हम स्पोर्ट्स वालों के लिए वो था। आप चाहे किशोर कुमार गाता है आप लो, या लता मंगेशकर गाती है, आपकी चॉइस है, पर हमारे लिए तो म्यूज़िक था। जब हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने Khelo India और फिट इंडिया दोनों चीज़ों को अपने हाथ में लिया, उससे क्या हुआ कि Khelo India गेम्स फिर शुरू हुई, और Khelo India गेम्स के साथ जब अलग-अलग स्टेटों में होस्टिंग हो रही थी तो एक बज़ हुआ उसमें। तो सिर्फ हम फिर केंद्रित नहीं थे अपने स्टेटों में, पर अब हम सिर्फ नेशनल गेम्स नहीं खेल रहे थे, पर हम Khelo India में भाग भी ले रहे थे। और फिर उसके साथ-साथ Khelo India सेंटर्स बने, और वो Khelo India सेंटर्स में हमें सबसे ज़्यादा Khelo India सेंटर्स मिले हैं। तो एक तरह से तो वो प्रमाणित करता है कि अब Madhya Pradesh पहुंच गया है कहीं ना कहीं। पुराने दिनों में कहा जाता था अरे हरियाणा है, उड़ीसा है, उड़ीसा तो हॉकी के लिए जाना जाता था, हरियाणा बॉक्सिंग के लिए और जूडो और रेसलिंग के लिए जाना जाता था। हम हमेशा कंपैरिजन होते थे, अरे आप लोग कुछ हो नहीं। हम लोग हमेशा एक ही उदाहरण देते थे, ध्यानचंद और रूपचंद। पर अब हमारे पास इतने खिलाड़ी हैं जो अब इंटरनेशनल स्तर पे जा रहे हैं, तो अच्छा लगता है कि मेहनत सफल हो रही है कहीं ना कहीं। लंबी सफ़र थी और अभी रुकी नहीं है सफ़र, वो सफ़र चलती रहेगी, क्योंकि एशियन गेम्स में हमारे बच्चे अब 40 से ज़्यादा पहुंच गए। पहले हमारे सिर्फ 10-15 ही थे पिछले साल, तो धीरे-धीरे बढ़त होती जा रही है, संख्या बढ़ रही है।
संख्या बढ़ रही है,
और यही प्रमाणित करता है कि हम, हमारे जो अधोर संरचना और हमारी जो मेहनत वो कहीं ना कहीं रंग ला रही है, पर हमें रुकना नहीं है। और ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि Government की, की मंशा कुछ और है, और खेल एक आ, जीवित विभाग है, एक पेपर पासिंग वाला विभाग नहीं है जिसमें पॉलिसी करो और बस हो जाता है, वो होता नहीं है। और मैं बार बार यही कहती हूँ जब मैं फाइनेंस के पास जाती हूँ या जब किसी के पास जाती हूँ कि ये हमारा विभाग एक जीवित विभाग है, प्लीज़ ट्रीट लाइक अ जीवित विभाग। और इसीलिए बच्चों का लाइफ इतना ही है, पाँच साल है, आठ साल है, हम उसको लाइफ को जितने जल्दी संवारें और निखारें वो उसी में ही हमारी जीत होगी और हम हीरो बन सकते हैं। तो कई चीज़ें हैं ऐसी जो महिला बाल विकास में नहीं है या ग्रामीण विकास में नहीं है या मछुआ पालन में नहीं है, जो स्पोर्ट्स में है। स्पोर्ट्स इज़ अ लिविंग विभाग, एंड अनलेस हम लोग रियलाइज़ करें कि स्पोर्ट्स को अलग से ट्रीट करना है, तब तक इंडिया राइज नहीं करेगा। इसी से ही जब माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि Khelo India, फिट इंडिया, तो मैंने आपको जैसे कहा, लता जैसे बोल रही थी मेरे कान में, मेरे लिए तो म्यूजिक था कि इस तरफ से माननीय मुख्यमंत्री, उस तरफ से हमारे प्रधानमंत्री जो देश के मुखिया हैं, और क्या आप आपके लिए हो सकता है। तो अब वो डायरेक्शन डायरेक्शन था पहले स्टेट लेवल पे, अब डायरेक्शन है कंट्री लेवल पे। जब कंट्री रियलाइज करती है और जब प्रधानमंत्री की दिशा दे रहे हैं आपको, तो देन हर आ, हमारी जो अठारह एकेडमी में हमारे बच्चे हैं वो इंथुजियाज्म बढ़ चढ़ के आता है।
बिल्कुल। अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि जिस तरीके से आप आ, महिला होकर के खेल मंत्री आ, आप हैं और आप प्रधानमंत्री जी के पैरों के साथ कदम से कद, आ, ताल कदम मिला करके आप मेहनत कर रही हैं, और जो दूर दराज के गांव के जो बच्चे हैं या छात्र छात्राएं हैं, उनको आप कैसे देखती हैं कि वो और बढ़ चढ़ करके इस मुहिम में हिस्सा लें?
मैं थोड़ा आपको करेक्ट करूंगी, मैं प्रधानमंत्री के साथ कदम ताल नहीं कर रही, मैं उनके थोड़े पीछे चल के कोशिश कर रही हूँ कि उनकी दिशा के स्वरूप हम लोग सब चलें। Um, पर जैसे मैंने कहा कि जिस दिन उनने ये डिक्लेयर किया ना, मैंने कहा चलो अब अब जीत सुनिश्चित है, क्योंकि इस तरफ से हमारे मुख्यमंत्री ने कभी दरवाजे बंद नहीं किए हमारे लिए। हमेशा जब भी मैं गई हूँ कुछ भी चीज़ के लिए, it has always been a yes. तो यहाँ आप दूर दराज की बात कर रहे थे, तो पहले शुरुआत कहाँ होनी चाहिए थी, वो मेरी सोच थी कि कहाँ से शुरुआत करें, क्योंकि हम ज़ीरो हैं। तो ज़ीरो से मुश्किल बहुत है कि हम हीरो कैसे बनेंगे, और वो भी जल्दी, क्योंकि Government कहती है ना कि जल्दी हमें प्रमाण दो, नहीं तो हम कुछ और नहीं देंगे आपको। तो इसीलिए मैंने एकेडमी शुरू की। मैंने सोचा कि अगर हम एक एकेडमी शुरू करें, और वो भी किस एकेडमी, कौन सी एकेडमी, क्रिकेट तो नहीं हो सकता क्योंकि ये देश भर तो क्रिकेट क्रेजी है, मुझे वो चैलेंज देना है अपने आप पे कि एक ऐसी विधा जो Madhya Pradesh सेंट्रिक है, वो विधा को लेके हम हीरो बनाएं। तो वो था हॉकी, क्योंकि ध्यानचंद और रूपचंद की वजह से वो ही बात आई। तो हमने फिर शुरू किया हॉकी एकेडमी और हमने एक ऐसे कोच को लाया, परमजीत को, जिसने डे वन से हमारे बच्चों को निखार संवार के हीरोज़ बना दिया। उस टाइम रियो ओलंपिक्स अपनी पहली ओलंपिक्स थी और उस ओलंपिक्स में आपके दर्शकों को, आपके सुशील, आपके माध्यम से मैं बताना चाहती हूँ कि आधी टीम मेरी मेरी एकेडमी की थी, आधी टीम जो इंडिया की रिप्रेजेंटेशन करने गई। तो और क्या चाहता है कोई एडमिनिस्ट्रेटर? आपको चाहिए एक डायरेक्टर जो एंथुजियास्टिक रहे आपके काम के लिए, जो हर चीज़ पे आपसे सलाह मशवरा करके करे। आज हमारा एक एडीजी है रवि गुप्ता, जो हमारे साथ सलाह मशवरा करके एक पल पल पे हम लोग बात करते हैं, पल पल पे। और हमारी एक इकोसिस्टम हमने बनाई है हमारे जेडीज़ और हमारे डीएसओस के साथ। तो ये सिस्टम जब तक नहीं बनेगा ना Government में, मैं प्राइवेट की बात नहीं कर रही हूँ, प्राइवेट तो कॉरपोरेशन बनता है, पर वो ही मुझे याद दिलाता है आपके दर्शकों को बताने के लिए कि डे वन से मैंने कहा है कि तुम समझो कि तुम Government नहीं हो, तुम समझो कि तुम कॉरपोरेट हो, मैं तुम्हारी सीईओ हूँ। और कॉरपोरेशन कैसे काम करता है वैसे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जैसे कोशिश करो बनना, ताकि वो ही मंशा तुम्हें आगे ले जाए। नहीं तो कभी कभी क्या होता है, चलता है सिस्टम में हम चले जाते हैं और चलता है बनता नहीं है हमारे खेल विभाग में। हमारे खेल विभाग जीवित विभाग है।
एक शूटिंग रेंज का भी बड़ा अच्छा आपने पहल की है और तीरंदाजी में भी जो युवा छात्र हैं वो बड़े मतलब हिस्सा ले रहे हैं इसमें।
कोशिश ये बन रही थी कि एक एक एकेडमी जो हम बना रहे थे उसके लिए हम एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का एक अधोर संरचना बनाएं, इस वजह से कि एक साइड पे हमारे बच्चे इंटरनेशनल स्तर पे पहुंचे, दूसरे साइड पे अगर इंटरनेशनल अधोसंरचना बने तो दूसरे देशों के लोग यहाँ आएंगे और अपने साथ कॉम्पिटिशन्स करेंगे और इंटरनेशनल फेडरेशंस हमारे अधोसंरचना को देख के हैप्पी फील करेगी कि चलो हम इस बार इंडिया में, भोपाल में, Gwalior में, जबलपुर में हम जाएं और अपनी इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स करें। और माननीय मुख्यमंत्री की जो मंशा थी उसमें हमें साथ साथ थी। अब हमारे प्रधानमंत्री ने जी ट्वेंटी और उसके पहले जो अमेरिका में जाके उनकी जो देश की जो स्तर ऊपर उठाई है, उससे लोग और इंटरनेशनल फेडरेशंस तैयार हैं हम लोगों को एक्सेप्ट करने के लिए कि अगर मोदी जी जैसा एक प्राइम मिनिस्टर मिल सकता है तो क्यों नहीं स्पोर्ट्स। और ये प्रमाण है हमारे यहाँ कि शूटिंग फेडरेशन ने हमें, इंटरनेशनल शूटिंग फेडरेशन ने और एनआरएआई के माध्यम से, इंडियन फेडरेशन के माध्यम से हमें वर्ल्ड कप दिया। तीस नेशन से ज़्यादा लोग आए। अभी हाल ही में हमारे हॉकी एकेडमी में कजाकिस्तान की नेशनल टीम यहाँ आई है Gwalior में और हमारे बच्चों के साथ प्रैक्टिस कर रही है अपने ही गेम के लिए। यही तो हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे एक तरफ इंटरनेशनल बने और दूसरी तरफ इंटरनेशनल से लोग आए, क्योंकि हमारी अधोसंरचना इतनी बढ़िया है। तो हर चीज़ के लिए अब आर्चरी हम जबलपुर में हमने इस्टेब्लिश कर लिया था। हमारी वहाँ बच्ची मुस्कान किरार ने इंटरनेशनल स्तर पे अपना नाम रचाया, भोपाल का नाम रचाया। तो हमने उससे प्रेरणा लेके हम एक इंटरनेशनल स्तर का एक आर्चरी एकेडमी के अधोसंरचना बना रहे हैं। अभी शुरू प्रोसेस हो गई है। नाथू बरखेड़ा जो यहाँ है, हमारे इक्वेस्ट्रियन सेंटर और शूटिंग सेंटर के पास हम इंटरनेशनल एथलेटिक ट्रैक बना रहे हैं वर्ल्ड बॉडी और एथलेटिक फेडरेशन इंडिया के साथ, ताकि वो हमें कुछ कॉम्पिटिशन्स दें। वो देखते हुए एथलेटिक फेडरेशन ने वर्ल्ड बॉडी से वर्ल्ड अंडर 21 एथलेटिक्स जून जुलाई में यही होगा भोपाल में, वो काम शुरू हो गया है। तो ऐसे ही चाहे वो हॉकी हो, चाहे वो एथलेटिक्स हो, चाहे वो शूटिंग हो, चाहे वो आर्चरी हो, हम कोशिश कर रहे हैं कि जहां हमारी बच्ची या बच्चा इंटरनेशनल बने उसी साइड पे इंटरनेशनल अधोसंरचना भी हो, ताकि बच्चे को फील करे जब वो जाता है बाहर। क्या होता है कि हम जाते हैं इंटरनेशनल फील्ड में, बच्चे हमारे रूरल में हैं, हमारे बच्चे बॉम्बे और दिल्ली से नहीं आ रहे हैं, हमारे बच्चे गांव से आ रहे हैं। बहुत बड़ी एक चुनौती है। वो बच्चे ने कभी फॉरेनर्स को देखा नहीं, अब all of a sudden foreigner के साथ उसको शूटिंग करना पड़ रहा है या तीरंदाजी करनी पड़ रही है, तो क्या हम दे सकते हैं उसको कि उसको फील करे कि हम कोई कम नहीं। हम ट्रैक सूट देंगे जो आपको लगेगा, हम आपको पूरी strength and conditioning, nutrition, psychologist सब देंगे तो आपके आपको लगेगा कि नहीं हम बिल्कुल बराबर हैं। हम आपको गन्स और जो भी आपकी इक्विपमेंट है, चाहे वो हॉकी हो, चाहे वो जूते हो, चाहे वो कुछ भी हो, उनसे बढ़ चढ़ के हम देना चाहते हैं आपको, ताकि जब आप इंटरनेशनल फील्ड पे आओगे तो आप प्राउड फील करोगे कि हमसे बेस्ट कोई और नहीं है। तो ये सारी जो साइकोलॉजिकल सिस्टम है वो मैं बिल्ड करना चाह रही थी और कई हद तक हम हम कर पाए हैं।
मेरा एक सवाल थोड़ा सा हट के है, जैसे सरकार में और भी बहुत सारे मंत्रालय हैं, महिला होकर के महिला बाल विकास मंत्रालय भी है, आपने खेल मंत्रालय ही क्यों चुना?
क्योंकि मैं एक स्पोर्ट्स पर्सन थी पहले से ही, और जो मेरे साथ हुआ, आ, मैं घुड़सवारी में होती थी और घुड़सवारी में मैं कैसे आई, क्योंकि मैंने सोचा कि मैं क्या आ, क्या कर सकती हूँ मेरे अपने आप में जो सिंधिया नाम दरवाज़ा नहीं खोले। उन दिनों में मेरी माँ बीजेपी की आ, आ, एक बड़ी बहुत बड़ी शख्सियत थी, रिस्पेक्टेड थी पूरी इंडिया में। तो मैंने वही सोचा, घुमाया दिमाग। मेरे फादर हमेशा घोड़ों को बहुत पसंद करते थे, हमारे रेसिंग घोड़े थे। तो मैंने कहा मैं चलो घुड़सवारी में जाती हूँ, घोड़े को तो मालूम ही नहीं होगा सिंधिया क्या है, और मैं अपनी क्षमता से उस घोड़े को जो करवाना है वो करवाऊंगी, और वो अच्छा रहा। और पर नेशनल स्तर तक मैं आई, पर जिस तरह से मैं सुनती थी, देखती थी दूसरों को जो स्ट्रगल करते थे, मैंने बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के साथ मैंने उनसे जाकर मैं मिली और मैंने कहा देखो मैं अपने घोड़े आपको दूंगी, क्या आप मुझे अपने घोड़े दे सकते हो ताकि मैं यहाँ सीखूं। बहुत ही अच्छा रहा। पर जो मैं सुनती थी कि खेल मंत्रालय ऐसा है, हमें अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती हैं, ये होता है वो होता है, मैंने अपने आप में पता नहीं क्यों, मैंने सोचा नहीं था उस दिनों में, मैं पॉलिटिक्स में थी नहीं, कि अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं हमेशा अपने दरवाजे खोल के रखूंगी बच्चों के लिए। पॉलिटिक्स में आई, शिवराज सरकार बनी, शिवराज जी ने मुझे आ, मंत्री बनाया। और जब उनने पूछा मुझसे कि तुम कोई विभाग, कौन से विभाग चाहती हो, वो उनका बड़प्पन था, तो मैंने सीधे कहा खेल विभाग। तो वो तो दंग रह गए, अरे खेल विभाग। पर उस वो मंशा थी कि वो दिन मुझे याद आ रहे थे दस साल पहले कि मुझे क्या फेस करना पड़ा, दूसरों को क्या फेस करना पड़ा, और वो ही मुझे सेट राइट करना था। तो आज तीसरी पारी है मेरी, और वो ही हमेशा पूछते हैं मुझे कौन सा विभाग, और मैं हमेशा कहती हूँ खेल विभाग।
तो अभी जो छात्र आते हैं, जिन संघर्षों से आप गुजरे थे कि किस तरीके से हमें करना है, तो वो बखूबी वो चीज़ें आपको पता है, उन छात्रों को उन चीज़ों से तो नहीं गुजरना होगा।
अब बहुत सुधार आई है हमारे पास, ऐसे भी अब मंत्री हैं भारत सरकार में, अनुराग ठाकुर जैसे, जिन्होंने क्रिकेट खेला है, जिनको पता है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, दिक्कतें कहाँ आ रही हैं। तो जब भी हम लोग अपनी दिक्कतें के साथ जाते हैं तो कम से कम एक आ, आ, कान तो है सुनने के लिए, एक आवाज़ तो है बोलने के लिए, ये सब चीज़ें। और सिंपथी, सिंपथेटिक, हमें क्या चाहिए, थोड़ा समय आपका चाहिए कि आप सिंपथेटिक प्लीज हमें सुनो और हमारी समस्या को आप अगर कोशिश है ठीक करो। और यही हो रहा है आज Khelo India के सेंटर्स जो हमने मांगे, हमने कोशिश की थी, कहा था कि आप हमारे पास उन दिनों में बावन डिस्ट्रिक्ट्स थे, तो हमने कहा कि अगर बावन डिस्ट्रिक्ट्स में हमें आप Khelo India सेंटर्स डिक्लेयर कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में कुछ ना कुछ हमने अधोसंरचना डाल ली है, तो वो कन्विंस हुए। उनने पहले पूरी देख रेख करी थी कि क्या है क्या नहीं है, पर उन्होंने 49 सेंटर्स दिए। 49 सेंटर्स दिए और बावन क्यों नहीं दिए? क्योंकि तीन जगह में हमारे हमारा लैंड नहीं था, तो नहीं तो हमारे पास बावन ही मिल जाते। तो एक तरह से हाथ में हाथ मिलाकर हम लोग काम कर रहे हैं। भारत मंत्रालय मतलब खेल मंत्रालय भारत सरकार और खेल मंत्रालय Madhya Pradesh सरकार। ऐसे ही उपलब्धियां आएंगी जब दोनों मिलकर काम करें और रियलाइज़ करें कि हमारे स्ट्रेंथ्स कहाँ हैं, हमारे वीकनेसेस कहाँ हैं। देखो साहब, खेल खेल ऐसी चीज़ है जो गुल्ली डंडा नहीं है, वो पुराने दिन थे। अब क्या है कि आप अमेरिका जाओ या यूरोप जाओ, एवरीथिंग इज साइंटिफिक. आपकी टाइमिंग साइंटिफिक है, आपका चलना, आपका दौड़ना, वो सारी मेजर होती हैं, कौन सा मसल यूज़ हो रहा है, कौन सा मसल नहीं यूज़ हो रहा है। स्पोर्ट्स साइंस का पूरा एक हमने सेंटर खोला है, मशीन्स ऐसी आई हैं जो आपकी मेजर करती हैं आपकी एक एक चीज़। अगर आप थ्रो में हो तो थ्रो में आप कैसे कर रहे हो, उसकी एंगल्स कैसी हैं, कैसे उसको सुधार कर सकते हो, एवरीथिंग इज टेक्निकल. तो आपको लगता है अरे खेल विभाग उसमें क्या है, नहीं, इसमें अब इतना हमें दिमाग लगाना पड़ता है एक एक चीज़ के लिए कि आप मेरे डायरेक्टर की भी इंटरव्यू ले लो, आप बता दो कि संडे को भी वो काम अब करते हैं, क्योंकि हमारे पास समय ही नहीं है। हम जब 18 अकेडमीज चला रहे हैं, 40-40 बच्चे हर अकेडमी में, हर महीने कोई ना कोई कंपटीशन हो रहा है बाहर, इंडिया में नहीं बाहर। हम कैसे वहाँ पहुँचे, कैसे अपने बच्चों को ले। अभी आपको बताऊं मैं कि स्लैलोम एक ऐसी चीज़ है कनूइंग एंड कायाकिंग में, जो इंडिया में हम नंबर वन रहे हैं दस साल से। तो मैंने अभी अपने डायरेक्टर से कहा कि अब हम रुके नहीं, हम जाएं, क्योंकि जो टर्बाइंस जब चलती हैं आर्टिफिशियल कोर्स में तो इतने फोर्स से चलती हैं, हमारे यहाँ है नहीं कोर्स, हमारे आर्टिफिशियल कोर्स। यूरोप में सब दूर आर्टिफिशियल कोर्स है, हमारे यहाँ नर्मदा पे महेश्वर में हमने अपना नेचुरल कोर्स लगाया। पर अब क्या हो रहा है कि वो आर्टिफिशियल कोर्सेज पे कॉम्पिटिशन्स हो रही हैं, हमारे बच्चे उसको संभाल नहीं पा रहे हैं बोट को, क्योंकि इतने फोर्स में अपने पानी आ रहा है। तो हम लोगों ने निर्णय लिया कि हम बच्चों को फॉरेन में जाएं। अब फॉरेन कैसे जाएं अगर आपके बजट नहीं है? तो इसीलिए माननीय मुख्यमंत्री जी और फाइनेंस के बजट्स की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर हमें पूरी ड्रीम को ख़त्म करनी है और टारगेट को तक पहुंचाना है अपने बच्चों को, तो हमें वो बजट चाहिए ही चाहिए। बच्चे को कहाँ ले जाना कोचिंग के लिए वो अपने ऊपर है, पर फाइनेंस भी तो चाहिए उसके लिए। तो काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है तालमेल करके बच्चों को भेजने के लिए। अभी हमारी पूरी स्लैलोम बच्चे वहीं हैं।
मेरा आखिरी सवाल होगा कि सिंधिया जी, आप क्या देखती हैं कि Madhya Pradesh के युवा और खेल वो कहाँ दिखाई देगा अब?
आ, अगर आप आज की तारीख में इसकी स्टडी करोगे तो एक्चुअली Madhya Pradesh की जो खेल की जो गतिविधियां 2006 से लेके आज तक एक स्टडी बननी चाहिए कि कैसे ज़ीरो टू हीरो कैसे पहुंचते हैं। मैं अभी भी कहती हूं कि हीरो तब पहुंचेंगे जब ओलंपिक्स में हमारे Madhya Pradesh के बच्चे पहुंचेंगे। मैं नहीं मानती कि क्योंकि मेरे हॉकी के बच्चे पहुंचे हैं ओलंपिक्स में, इंडिविजुअल स्पोर्ट में नहीं पहुंचे। तो इसीलिए हम हॉकी में तो पहुंच गए, शूटिंग में भी पहुंच गए, पर इंडिविजुअल स्पोर्ट में मेडल आए तब Madhya Pradesh पहुंच गया, ये मेरा मानना है। और ये भी हम करेंगे। ये ओलंपिक्स में हमारी कोशिश होगी कि इंडिविजुअल स्पोर्ट में भी जाना, पर नेक्स्ट ओलंपिक्स में हमारी कोशिश होगी कि हमारे भारतीय जनता पार्टी सरकार और हमारे मुख्यमंत्री शिवराज जी और पूरी इकोसिस्टम अगर ऐसी रहेगी तो
जरूर पहुंचेंगे। तो आप हमारे साथ इसके लिए जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने देखा कि जो प्रधानमंत्री का एक सपना था और जो मामा की सरकार शिवराज सिंह चौहान की जी की सरकार, उनके साथ जो खेल मंत्री हैं Yashodhara Raje Scindia जी, उन्होंने बखूबी इस तरह का जो इकोसिस्टम यहाँ पर तैयार किया, उससे कहीं ना कहीं यहाँ के जो स्पोर्ट्स मैन हैं या छात्र हैं उनको इतना पूरा लाभ मिला और अब ये Madhya Pradesh एक दिन पूरे विश्व में एक बार अपनी पहचान बनाएगा। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।